हेलो दोस्तों, आप देख रहे है लेटेस्ट वर्ल्ड न्यूज इन हिंदी, यहां खुदाई के दौरान मिले 600 साल पुराने चांदी के इतने सिक्के, विकासखंड खेर्सू के कठूड गाव में मंदिर के प्रवेश द्वार की खुदाई के दौरान चर न्दी के सिक्के मि हैं, ग्रामीनों ने सिक्कों को जिलाधिकारी को सौंप दिया, जिलाधिकारी के निर्देश पर 329 सिक्कों को सील बंद कर पुरातत्व विभाग को सौंप दिया गया है, बता दे, इन दिनों कठूड गाव में बैर्वनात, मंदिर के प्रवेश द्वार का निर्मान चल र रहा है, बताया गया कि गत दिनों प्रवेश द्वार महरवान सिंह को खुदाई के दोरान एक बरतन में चांदी के सिक्के मिले, इन सिक्कों को लेकर महरवान सिंह, ग्राम प्रधान श्रवन्थप, याल मुख्याले पहुंचे तथा मिले सिक्कों को जिलाधिकारी सुशील कुमार के सम्मुक रखा, जिलाधिकारी ने अपर जिलाधिकारी रामजी शरण शर्मा की मौझूदगी में सिक्कों को गिन्ती करवाई, गिन्ती में 329 सिक्के मिले, इस दोरान पुरातत्व विभाग के कर्मी भी मौझूद रहे, ADM ने मिले सिक्कों की गिंती के बाद सील बंद कर दिया, जिलाधिकारी के निर्देश पर सिक्कों को पुरातत्व विभाग को सौंप दिया गया, जो सिक्के मिले हैं, उनमें 32 छोटे चकोर, 6 बड़े चकोर, 18 बड़े गोल तथा 273 छोटे गोले आकार के सि के करीब 600 साल पुराने बताय जा रहे हैं, जिलाधिकारी ने बताया कि खुदाई में और सिक्के मिलने की संभावना होगी तो इस दिशा में भी कारे या जाएगा, क्षेत्रिय पुरातत्व अधिकारी आशीश कुमार ने बताया कि म्यूजियम नहीं होने से इनके रखरख की समस्या है, कहा कि इस संबंध में निदेश आले को लिखा जा रहा है, जो दिशा निर्देश मिलेंगे, आगे की कारवा, अमल में लाई जाएगी